Dear Australians, Assalamualaikum, Advanced Accounting में आज हमारा ने टॉपिक है installment sales के हवाले से, और installment sales का आज हमारा पहला lecture है, तो continue करते हैं हम इसे installment sales से क्या हो रात है, इस बात को अभी हम ज़रा समझते हैं, देखिए, तीन तरह के बुन्यारी तोर पर sales की जाती हैं कार बार में, types of sales, पहली sale हम करते है cash sales, cash sales क्या होती है कि वो sale, जिस पर आप customer को माल बेचे और customer आपको उसी वक्त उसके पैसे अगर अदा कर देता है, यानि पूरी payment आपको customer उसी वक्त अदा कर देता है, तो यसे हम क्या नाम देते है, cash sales का नाम यह हमारी होती है, पहली sales, पहली type की sale, cash पर माल बेचा, तो cash पर जो भी माल बेचा, उसके पैसे आपको उसी वक्त मिल जाते है उसे हम क्या क्याते है, cash sales, यह बाद आप चेदर किसे जानते है दूसी sale होती है हमारी credit sales, credit sales का मतलब क्या होता है credit sales का मतलब यह होता है कि आपने जिस customer को माल बेचा है वो आपसे कहता है कि इसके पैसे अभी नहीं है लेकिन इसके पैसे में आपको किसी एक particular date पर ही पना दिन बाद दस दिन बाद एक हथे बाद या एक महीनी के बाद जो आपको इसके पैसे अदा कर दूगा और पूरे पैसे इसके अदा करूँगा इसे हम क्या नाम देते हैं credit sales का नाम देते हैं यानि जो भी माल आपने बिचा उसके पैसे आपको उस वक्त नहीं मिलते हैं लेकिन किसी एक future date पर आपको पूरे पैसे आपको मिल जाते हैं जिसे हम क्या नाम देते हैं credit sales का नाम देते हैं तीसी जो sale है वो है installment sales जो हमारा actually topic है वो है installment sales installment sales यू समझ लीजे credit sale की ही एक तरह की किसम है बस फर्क सरफ इतना है credit sale में आपको पूरे पैसे एक particular date पर future date पर मिल जाते हैं लेकिन installment sales में आपको जो पैसे मिलते हैं future date पर ही मिलते हैं लेकिन वो पैसे एक साथ नहीं मिलते बलके टुकडों में मिलते हैं यानि एक महीने बाद पैसे मिले फिर दूसरे महीने बाद पैसे पिले फिर तीसरे महीने बाद पैसे मिले तो उस किस्तों में मिलने वाले पैसे को हम क्या नाम दे रहेते हैं, फिर इंस्टॉल्मेंट का नाम देते हैं, यह एपिसोड वाली किस्ते नहीं हो, यह आप ड्रामों में देखते हैं, यह इंस्टॉल्मेंट वाली किस्ते हैं, जो के हम मुक्तलिफ मंस्क में कलेक करते हैं अ अब आसान महीना किस्तों में जो एसको अदा कर सकते हैं, यहां पर जो भी अमाउंट आप रसीफ करते हैं वह इंस्टॉलमेंट की बुनियाद पर रसीफ करते हैं, इसे हम कहते हैं, installment sales, यह नि, installment sales में एक बात जो जहन में रखने वाली है, कि जब आप customer को माल बेचते हैं, उस वक्त आपको पैसे नहीं मिलते, बलके आपको पैसे बाद में मिलते हैं, और वो भी एक साथ पूरे पैसे नहीं मिल जाते हैं, बलके थोड़े- tء gravity पैसे के और आपको मिलते रहत होता है यह हमारे पास installment sales का basic concept यानि बात हमें यहां पर जो जहन में रखने वाली वो यह case topic में हमें पढ़ना क्या है installment sales पढ़ना और installment sales का मतलब क्या है कि हम customer को जो भी माल बेचेंगे customer हमें उस वक्त पैसे नहीं देगा customer हमसे कहेगा कि मैं यह पैसे आपको कुछ दिन के बार अदा करूंगा और पैसे एक साथ अदा नहीं करूंगा बलके monthly basis पर अदा करूंगा या quarterly या जो भी decide होगा आपके दर्मयान में वो क्या हो चुकी होगी बाक में तो जहन में रखना है कि पैसे हमें फॉरण नहीं मिलेंगे बलके किस्तों में हमें यहाँ पर पैसे मिलने है अच्छा examination point of view से जो आज जहन में रखने है वो यह कि installment sales का जब भी सवाल आपके सामने आएगा आप यह साथ steps में यहाँ पर लिखूंग इन steps को follow करेंगे step by step याई पहले step number one फे two यह तमाम steps आप अपने सवाल में तलाश करेंगे अगर आपको आपके सवाल में steps नजर आ जाते हैं तो आपको कोई चीज मालूम करने की जरूबत नहीं लेकिन अगर इनमें से कोई भी एक step missing होता है आपके सवाल में तो आपको वो installment sales जो माल आपने installment पर बेचा है वो माल actually असल में कितने रुपे का है इसका क्या मतलब है यह भी हम discuss करेंगे इंशालला जब मैं सारी सारे step आपको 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 याद करता है तो यह होगा आपका तीसरा step क्या होगा समझेंगे अभी इसको डिटेल मे step number four होगा आपके पास unrealized या deferred gross profit rate rate मतलब percentage अगला step होगा आपके पास cash collection का या कितना cash collect हुआ आपको आपके customer से पिर अगला step होगा आपके पास step number six realized gross profit जिसे हम examiner आपका यूज करता है किस नाम से RGP के नाम से और आखरी step होगा आपके पास repossession या default आप दोर पर repossession होता ह है बलकि किसी-किसी case में जब हो default का जिकर भी आजाएगा तो यहां पर मैंने दोनों बाते लिख दी यह साथ steps आपको आपके सवाल में तलाश करने हैं इन साथो steps के meaning क्या है जरा फिलहाल हम वो meaning समझते हैं फिर सवाल में किसे तलाश करते हैं वो हम next lecture में देखेंगे आए step number one पर चलते हैं हमारे पास जो के installment sales step number one installment sales एक मिसाल आपके समने रख रहा हूं suppose आपकी AC की दुगान है याप air conditioner जो है वो sale करते हैं किस तो पर क्योंके गर्मी आ गही है तो आप जो है वो installment AC sale करते हैं कुछ information provide कर रहा हम sold 5 AC at the rate of rupees 1 lakh each on installment आपके पास जो है वो customers है बहुत सारे अलगल customer आया यू समझ लिए एक ही customer आया उस customer को अपने office के लिए 5 AC चाहिए थे उसने का कि मुझे 5 AC चाहिए आपने ओर ठीक है ले लो 5 AC एक AC जो है वो अगर cash पे लेंगे तो 10.000 पाइगा और अगर installment लेंगे आप किस्तो पर लेंगे तो जाहरी सी बात है जब पैसे देर में मिलेंगे तो तो चीमत क्या हो जाएगी मुझे बढ़ जाएगी थोड़ी सी तो आपने उससे कहा AC बेचा है, अब हमें यह वालूम करना है कि हमने जो माल बेचा है, actually हमने कितने रुपए है, बहुत ही आसान सी बात है, आपको खुद यहां पर समझ में आ रही होगी, यह समझाने की भी जरुवत नहीं है, फिर भी मेरा काम है, गहर है समझाना, तो मैं समझा ही देता हूँ, आप क्या याद करेंगे, तो मैं यहां पर लिख रहा हूँ, 5 AC आपने बेचे, 1 AC कितने रुपए का बेचा आपने, 1,00,00, AC sold, 5 AC sold किया आपने, Selling price per AC, 1 AC की Selling price कितने रुपए है, 1,00,00, अगर मुझे sale मालूम करने, तो कैसे मालूम करूँ कि मैंने 5 AC बेचे, 1 AC कितने रुपए का बेचा मैंने, 1,00,00, तो 5 को 1,00,00 से multiply कर दूँ, मेरे पास आजागा, sale आजागी, कितने में मैंने माल बेचा, 5,00,00, रुपए में मैंने माल बेचा, अब इसे आप sales का नाम नहीं देंगे, बलकि आप इसे क्या नाम देंगे, installment sales का नाम देंगे, क्योंकि आपको ये बात पता चलनी चाहिए, कि आपने जो AC बेचा है, क्या वो आपने cash पे बेचा है, ये installment पे बेचा है, 5 AC बेचे, इसे आप क्या कहेंगे, unit sold, 5 AC बेचे आपने, multiply by, एक unit की selling price, selling price per unit, एक unit की selling price कितने रुपए, 5 रुपए, तो इससे आपको क्या मालूम हो गया, 5,00,00 रुपए, जिसे आपने क्या कहा, installment sales, यानि अगर मैं आपसे installment sales का formula पूछूं, तो आपने क्या किया है, कि जितने units बेचें, यानि unit sold, उसको आपने multiply कर दिया, एक unit की selling price से, तो installment sales का formula पूछूंता है, unit sold, multiply by selling price per unit, यह आपके पास installment sales का formula है, अब आते हैं आपने second step पर, second step आपका है, cost of installment sales, इसके लिए भी एक example create कर रहा हूं, अच्छा example सारी में connect रखूंगा, यानि step number one से लेकर step number six तक, जितनी भी example रखूंगा, वो सारी example आपस में connected होंगी, step number two पराते है, cost of installment sales, एक information आपको provide कर रहा हूं, AC beginning है, मेरे पास शुरू में 50,000 रुपअ के AC रखे ता हुए था, और फिर मैंने AC और परचेस क宜े था, 3,90,000 अब परचेस किया AC और चैने की बेचने के बाद, जो मेरे पास end में AP बचे न हो कितने रुपए concentrate monday 600,000 एक रख ने के मेरे पास से कितने का AC चला गया जो कि मैंने अभी अभी अपने कस्टमर को बेचा है तो जरा कैलकुरेट करते हैं हम लोग कॉस्ट ऑफ इंस्टॉल्मेंट से कॉस्ट कालकुरेट करना कॉस्ट ऑफ AC सोल देखिया आप मेरे पास पहले कितने के अब स्क्राइख करक है कितने का AC पो बेचने के लिए जब मेरे अचे बेच दिये तो बेचने के पास मेरे पास में कितने का AC बज गया? 40,000 रुपए का मेरे पास, end में AC बज गया. 4,40,000 रुपए के AC थे, 4,40,000 में से, end में मेरे पास, अगर 40,000 रुपए का AC बज गया, तो बाकी मेरे पास से कितने के AC चले गए? 4,00,000 रुपए के मेरे पास से AC चले गए और जो AC मेरे पास से चले गए उसको मैं क्या कहूंगा cost of AC sold, जो AC मैंने बेच दिये, उसी कीमत किनी बन गई? 400,000 रुपे अब ज़र समझेगा, आपने कैसे calculate किया 50,000 रुबे को आपने add कि इसमें 3,90,000 रुपे और उसमें से AC sold, जो AC आपने बेचे, या जो माल आपने installment पे बेचा, वो कितने रुपे का माल बेचा आपने? 400,000 रुपे का माल बेचा, कैसे calculate किया? beginning plus purchases minus ending यानि जो माल आपके पास beginning में रखा वाता, यानि merchandise inventory beginning plus purchases, जो माल आपने खरीदा, minus merchandise inventory ending, तो अगर आपको याद हो, आपने inventory valuation में पढ़ा, फस्टेयर में पढ़ा, कि cost of goods sold, कैसे calculate की जाती है? merchandise inventory beginning plus purchases minus merchandise inventory ending, वही calculation यहाँ पर की जा रही है, जिसे आप अब तक cost of goods sold कहते थे, उसी cost of goods sold का नाम यहाँ पर तबदील कर दिया गया है, चेंज कर दिया गया है, और change करकर क्या रख दिया गया है, cost of installment sales रख दिया गया है, दोनों के meaning सेम है, ऐसे आप अब तक पढ़ते आया थे sales, sales का नाम इस topic में क्या है, installment sales, installment का लफ्स का इजाफा कर दिया गया, इसी तरीके से आप अब तक पढ़ते हैं तक cost of goods sold, cost of goods sold का लफ्स यहां पर बदल के क्या रख दिया गया, cost of installment sales, cost of installment sales के लिए formula क्या बनता है, merchandise inventory beginning, plus net purchases, minus merchandise inventory ending, इसे आप क्या नाम देंगे, cost of installment sales का नाम देंगे, जिसे आप आज तक क्या रख दिया गया, cost of installment sales, यह आपका था, दूसरा step, जो माल आपने बेचा, वो माल कितने का बेचा, आपने 4 लाग रुपय का माल बेचा, customer कितने में बेचा आपने, पीछे हमने बात पड़ी थी, sale कितने में बेचा था, हमने 5 लाग रुपय में माल बेचा था, तो 4 ला इस बात को यहाँ पर बहुत दियान से समझेगा, कि यहाँ पर हम इसे सरफ profit, यानि gross profit क्यों नहीं कह रहा है, हम इसके साथ unrealized या deferred का लफ्स क्यों लगा रहे हैं, ज़रा इस बात को भी हम समझ लेते है, पिछली information दो, copy कर रहा हूं, यहाँ पर, sale, आपने AC बेचा, customer को कि लाग रुपए में बेचा, लेकिन वो AC असल में कितने रुपए का था, यानि उसकी असल cost कितने रुपए थी, चार लाग रुपए थी, तो चार लाग रुपए का माल अगर आप अपने customer को पांच लाग रुपए में बेच देते हैं, बहुत ही simple सी बात है, तो मैं आप से पांच लाग रुपए आपका क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया, ये पांच लाग रुपए क्या है, आपकी सेल है, यानि आपने अपनी सेल में से अपने cost को क्या कर दिया, आपने minus कर दिया, तो आपको क्या मालो हो गया, प्रॉफिट मालो हो गया, अब बात ये है, कि पर देने का जिम्मेदार है लेकिन क्योंकि आपने से इंस्टॉल्मेंट पर माल बेचा है खुद कह रहे हैं किस तो में पैसे देना अभी मत देना तो इसका मतलब आपको यह पांच लाग रुप है उसी वक्त नहीं मिले अगर यह प्रॉफिट आपको नहीं मिला तो इसे अं र्यलाइज нравится का मतलब क्या होता है रियलाइज सम्राइज होता है हासल हो और unrealized हासल नहीं होना यानि वह प्रॉफिट जो अभी हमें हासल नहीं हुआ उसे हम क्या कहते हैं unrealized gross profit क्योंकि हमधु है और इसी को हम deferred भी कहते है deferred का मतलब होता है चुपा हुआ थर यह यह य या deferred gross profit का नाम देते हैं हम इसे installment sales में और यह profit हमने कैसे मालूम किया, simple है, sales में से आपने अपनी cost को क्या कर दिया, minus कर दिया, तो deferred gross profit या unrealized gross profit का formula क्या बनता है, installment sales minus cost of installment sales, यान जितने पर आपने माल बेचा था, उसे minus कर दिजिए, उस माल की असल की मत को, यानि cost को, तो आपके पास क्या आजएगा, unrealized gross profit, यानि जितने का आपने उससे क्या अपने इससे इक रॉपे का profit कमाया, लेकिन ये एक रॉपे का profit अभी आपको मिला नहीं है, इसलिए अपन agos profit rate और आप अप माल छाते है कि मैने जो करने कास्टमर क आप माल बेचा है, वो कितने проц Mart profit रख'd है यस तो पता है कि मिह स्क्टमे कर आपने कि rapping रुपरे लाग कर माल फेया, तो इस उत पता तो बात यह है कि हमने कितने percent profit कमाया, तो देखे यह आप पात पिछले chapter में, यनि analysis of financial statement, यनि ratio analysis में आप ये बात पढ़ चुके, कि अगर हमें gross profit rate, यनि gross profit percentage अगर हमें मालूम करना हो, तो उसका formula क्या था, उसका formula यह था, कि आप gross profit को divide कर देते थे, इंस्टॉल्मेंट सेल से और multiply कर देते थे, sorry, gross profit को divide कर देते थे, आप सेल से और multiply कर देते थे आप उसे, तो आपके पास gross profit rate आ जाता था, बस वही concept यहाँ पर इस्टेमाल करना है, मैं आपको भी explain करता हूँ, कि आपने profit कितने का कमाया, एक लाग रुपय का profit कमाया, कितने का माल बेच कर कमाया, पांच लाग रुपय का माल बेच कर कमाया, यानि पांच लाग रुपय में से, एक लाग रुपय आपका क्या है, profit है, तो बात यह है कि आपने कितने percent profit कमाया, तो calculation यहाँ शो कर रहा हूँ, profit percentage, 1,00,000 पर profit कमया, जितना profit कमया, वो आपने रखा उपर, कितने की sale करके कमया, आपने, 5,00,000 की sale करके कमया, तो आपका profit किस पर बेस कर रहा है, sale पर sale होगी, तो profit होगा, तो 5,00,000 की sale में से 1,00,000 पर आपका क्या है profit, तो sale से आपने से divide कर दिया, और multiply कर दिया आपने से 100 से क्योंकि percentage मालूम कर रहे हैं तो इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि हमने अपने customer से 20% का क्या कमाया है profit कमाया है यानि जो भी माल हमने अपने customer को बेचा है उस माल में हमारा profit कितने % है? उस माल में हमारा profit है 20% तो कैसे calculate क्या formula क्या बनता है कि आपने profit को divide किस से कर दिया sales से और multiply by 100 तो formula में यहां लिक रहा हूँ unrealized gross profit rate is equal to unrealized gross profit DGB का मतलब यहां पर क्या है unrealized gross profit या deferred gross profit जो भी नाम दे रहे है unrealized gross profit या deferred gross profit divide के आपने इसे sales से sales का यहां पर नाम क्या होगा installment sales नाम होगा and then multiply by 100 तो आपको मालूम हो जाएगा कि आपने कितने percent profit कमाया 20% आप customer से profit कमा रहे है चलते हैं अपने next step की तरह step number 5 जो क्या होगा cash collection का cash collection आपकी exam में जो सबसे technical चीज होती है वो यही cash collection है जो के आपको सबसे यहादा परेशान करेगी कुछ question ऐसे होंगे जिसमें cash collection given होगी और कुछ question ऐसे होंगे जिसमें cash collection given नहीं होगी तो जहाँ पर cash collection given नहीं होगी वहाँ पर आपको बहुत दिहान से cash collection को समझना पड़ेगा एक यह example create कर रहा हूँ है आपके सामने इसी जो पीछे जो काम करते हैं वहार है उसी से related example create कर रहा हूँ year 2018 की बात करते हम लोग sale 5 lakh रुपय की sale की आप अच्छी तरीके से जान चुके है कि हम जो माल बेचा customer को वो कितने रुपय माल बेचा हमने 5 lakh रुपय सबばいसे माल बेचेंगे तो customer ने उस वक्तो पैसे नहीं लेकिन उसके अगले मुझे एगले मेजने lebih अगले मुझे मुझे तो कुछनाग पैसे तो दिये होंगे से बेचेत्ग क्या जापने चैक किया साल के आखर में अभी भी मुझे अपने customer से 5 lakh ही रुपय ही ले ने साल में माल बेचा आपने कितने पांच लाग रुपए है लेकिन जब साल हटम हुआ तो साल खतम होने में आपको अपनेसे लेने कितने हैं सर फ्र 시리 आ거든 अगॉधा रिसी, जो आपका पैसे मिल गए, कितने पैसे मिल गए, उसी कैलकुलेशन आप कैसे करेंगे, मैं आपके सामने प्रेज़ेंट रहा हूँ, कि 5 लाग रुपे का माल बेचा था, 5 लाग रुपे में से, अब सिर्फ 3 लाग रुपे लेने बाकी है, इसका मतलब कस्टमर ने आपको कितने पैसे कि जितना माल बेचा था, सेल किया था, उसमें से आपने अपने अकाउंट रिसेवेबल एंडिंग को क्या कर दिया, माइनस कर दिया, तो यही फॉर्मला बनता आपके पास, सेल में से आपने अकाउंट रिसेवेबल एंडिंग को माइनस कर दिया, तो आपको क्या मालूम हो एंडिंग है उसमें से क्या कर दिए मानिस कर दिए तो आपको क्या मालूम हो जाएगा cash collection अच्छा cash collection का एक और formula है जो मैं यहाँ पर discuss करने जा रहा हूं आपसे यह तो बात थी 2018 की अब आयते हैं 2019 पर यह जो 2018 का account receivable था 3,00,00 रुपए यही अब account receivable कौन से year में आ जाएगा 2019 में आ जाएगा और 2019 की किस date पर आ जाएगा January 1st 2019 में आ जाएगा तो जो आपका account receivable ending था 2018 का वही account receivable beginning बन जाएगा 2019 का यानि उसी customer से जिसको आपने 5,00,000 रुपए का माल बेचा था 5,00,000 रुपए के AC बेचे थे 2018 में उस में से उसने 2,00,000 रुपए तो दे दियो उस साल अब अगला साल शुरू हुआ अगले साल पर आपने उसे January 1st को remind करवाया कि January 1st पर मुझे आपसे पैसे लेने हैं 3,00,000 रुपए customer भाई कहा भागा जा रहा हूं दे दूँगा सबर गढ़ जाओ पूरे साल में आपके customer ने कुछ आपको पैसे दिया और जब आपने उसका record चेक किया कब December 31st 2019 पर तो पता चला कि account receival अभी उस customer के पर पैसे बाकी हैं कितने पैसे बाकी हैं 2,00,000 रुपए अभी भी customer के उपर बाकी हैं January 1st को साल के शुरू में कितने पैसे लेने हैं 3,00,000 रुपए December 31st को account receival पैसे कितने लेने हैं 2,00,000 रुपए इसका मतलब यह हुआ कि 3,00,000 रुपए लेकिन अब 3,00,000 रुप नहीं लेने बलकि आप कितने पैसे लेने हैं 2,00,000 रुपए लेने account receival ending को minus किया था अब आपने sale में से account receival ending को minus किया है तो यह आपके पास क्या है cash collection यानि cash collection के दो formula बनते हैं पहला formula क्या बना installment sales में से account receival ending को minus कर दीजे और दूसा formula क्या बना installment account receival beginning में से installment account receival ending को minus कर दीजे तो भी आपके पास क्या आ जागा cash collection आ जागा जिस तरहां का data आपके पास होगा उस तरहां का formula आप इस्तेमाल करेंगे अगर sale मौझूद है तो पहला वाला formula इस्तेमाल करेंगे और अगर account receable beginning मौझूद है तो फिर दूसरा वाला formula आप यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे अच्छे इसके लाबा एक और formula होता है वह जब हम lecture में discuss करेंगे नि जब question आएगा तो वहाँ पर हम उसको discuss करेंगे फिलाल मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ और आप confused होते रहेंगे अगला step is realized gross profit इस बात को बहुत ही दिहान से समझेगा जब आपको यहाँ पर समझाना चाह रहा हूँ पहले एक मिसाल create करता हूँ चाय की जब आप चाय बनाते हैं मैं तो नहीं बनाता लेकिन जब कोई खातून चाय बनाती है कोई भी तो चाय बनाने का तरियकार for example मैं कुछ ऐसे अज्यूम कर रहा हूँ कि आप जो चाय बनाते हैं उसमें 80% आप क्या यूज करते हैं water यानि पानी इस 50% आप उसमें से इस्तेमाल करते हैं दूद यानि milk इस्तेमाल करते हैं कुछ लोग ज्यादा गंजूस होते हैं तो 95% water और 5% मैंने यहाँ पर 80 और 20 की मिसाल क्यू रखिए वह भी आपको मेरी बास समझ में आजेगी तो आपने for example चाय बना ली बहुत सारी पूरी मतलब जि चाय बनी पतीली में तो उसमें थोड़ा सा पानी था और थोड़ा सा दूद था पानी के मिकदार उसमें कितने परसंट थी 80 परसंट थी और दूद की मिकदार उसमें कितने परसंट थी 20 परसंट थी आपने चाय बना ली क्यूंकि डॉक्टर ने कहा है करोना वाइरस में ज दूद की मिगदार कितने कितने परसंट होगी होगा वह पहला कप ही होगा लेकिन अकर उसमें पूछा जाए कि वह इसमें दूद कितने परसंट है पानी कितने परसंट है आपका जवाब यह होगा कि पहले कप में पानी कितने परसंट है 80 और दूद कितने परसंट है उसमें 20 यानि जो पहला cup आप निकालेंगे चाय का, उस पहले cup में पानी और यो दूद का रिशो होगा, वो क्या होगा? 80 परसंट और 20 परसंट होगा. अच्छा, जो दूसरे शक्स हो, यानि आप किसी और को दूसरा cup दे रहे हैं, उस दूसरे cup का जाय का जाय का जाय का भी बिलकुल सेम होगा, यानि उसमें भी पानी की मिगदार 80 परसंट होगी और उसमें दूद की मिगदार कितने परसंट होगी? 20 परसंट होगी. इविन के जब आपना लास्ट कप बनाएंगे, लास्ट कप में भी पानी की मिगदार कितने परसंट? 80 परसंट और दूद की मिगदार 20 प 20% होगी 20% यानि हर कप का जायका बिल्कुल क्या रहेगा सेम रहेगा यानि हर कप में पानी और दूद का रेशो बिल्कुल क्या रहेगा सेम रहेगा यही मिसाल realized gross profit की है जरा इस बात को मेरी समझेगा आपने अपने customer से cash collect किया था 2018 की बात आ रहा हूं पीछे जाकर example check कीजिएगा कि आपने अपने customer से cash collect किया था 2,000,000 रुपए यह जो आप customer से cash collect करेंगे आपने customer को माल कितने का बेचा था 5,000,000 रुपए का माल बेचा था उस 5,000,000 रुपए में आपका profit कितने percent था 20% तो यह जो milk है इस milk को समझे अपना profit profit कितने percent था 20% अगर profit 20% है तो बाकी 80% किया है बाकी 80% आपकी जेब से लगी हुई अपनी cost है यह जो कि आपने अपनी जेब से लाई तो यानि आप यह कह रहे हैं कि जो भी माल आपने customer को बेचा 5,000,000 रुपए का उस 5,000,000 रुपए में 20% आपका profit था और 80% आपकी cost थी अब customer आपको जब जब पैसे देगा चाहे पहली किस दे चाहे दूसी किस दे चाहे तीसी किस दे चाहे आखरी किस दे हर बार जब भी वो आपको पैसे अदा करने आएगा उन पैसो में 20% आपका profit होगा और 80% आपका होगी cost होगी ऐसा नहीं हो कि आप पहले कहेंगे नहीं जब तक पहले हम सारा profit पहले आप सारी अपनी cost collect करेंगे और फिर हम profit की तरफ जाएंगे नहीं जैसा नहीं है जैसे आपने चाय बनाई चाय में profit यानि दूद और पानी दोनों को mix कर दिया है अब आप दोनों को अलग नहीं कर सकते बिल्कुल इसी तरीके से आपने जो भी माल कस्टमर को बेचा अब कस्टमर इसमें से जो भी पैसा आपको देगा उसमें से आपका profit अलग होगा और cost आपकी क्या होगी अलग होगी कितने परसंट होगा 20% profit होगा और 80% आपकी क्या होगी cost होगी आप अगर यह सोचते हैं कि नहीं जी पहले हम सारी cost collect कर लें तो ऐसा possible नहीं है जो भी पैसा आएगा उसमें profit भी होगा और उसमें cost भी होगी तो customer ने आपको पहले साल कितने पैसे दिये दो लाग रुपे इस दो लाग रुपे में आपका profit कितने परसंट है 20% आपका क्या है profit है profit परसंट है जो कि हम पीछे discuss कर चुग है 20% तो अगर customer 2 लाग र profit है और कितनी आपकी cost है हम यह मालूं परने जा रहे है फिलहाल हम मालूं परने जा रहे है profit तो profit पर चलते है profit दो लाग रुपे में से आपका profit कितने परसंट है 20% तो दो लाग को अगर मैं 20% से multiply कर दूं तो कितना आता है answer 40,000 यानि आप यह कह रहे है कि अगर customer मुझे 2 ल आपकी cost कहलाएगी वह जो आपकी अपनी जेप से गई थी cost recover हो गई आपको यानि अपनी जेप से गई ही cost recover होगी आपको 1,60,000 रुपे और profit आपको मिला कितना profit मिला आपको 40,000 रुपे सवाल यह है कि क्या यह profit आपको अब मिल गिया या नहीं मिला क्यूंकि customer ने आपको cash दे दिया आपने अपने customer से cash collect कर लिया है अगर customer से cash collect कर लिया इसका मतलब profit भी आपको अब क्या हो गया मिल गिया पहले जब आपने उधार पे 5,000,000 का माल बेचा था उस वक्त पैसा नहीं मिला था पैसा नहीं मिला तो profit भी नहीं मिला तो उस profit को आपने क्या कहा था unrealized gross profit क मिला लेकिन अब customer ने आपको 5 लाक में से 2 लाक रुपे दे रही है 2 लाक में आपका profit कितने percent है? 20% है पैसा मिल गया 2 लाक रुपे, अगर पैसा मिल गया तो इसका मतलब देगा थोड़ा सा profit भी मुझे मिल गया कितने का profit मुझे मिल गया 40,000 रुबय का profit मुझे मिल गया क्योंकि यह profit मुझे मिल गया है इसलिए ऐसे क्या नाम दूँगा Realized Gross Profit का नाम दूँगा तो Realized Gross Profit के लिए formula क्या बनता है कि जितना cash collect हुआ आपने उसे अपने profit percentage से क्या कर दिया multiply कर दिया तो यही इसका formula बनता है Realized Gross Profit is equal to cash collection multiply by unrealized gross profit rate यानि जो भी आपको cash collect हुआ उसको आप multiply कर दिजए अपने profit percentage से तो आपको यह बात मालू हो जागी कि आपको इस साल कितना profit मिला है देखे दोर चीजों में confusion create मत कीचेगा cash कितना मिला? 2,00,000 profit कितना मिला? 40,000 रुपे यानि जो cash मिला है वो तो 2,00,000 रुपे मिला है उस 2,00,000 में से साहर सी बात है पूरा का पूरा आपका profit तो ही है उसमे profit कितने percent है सरफ 20% आपका profit है जो कि कितना बनता है 40,000 रुपे तो आप यह कहरेंगा 2,00,000 रुपे cash मिला इस में से 40,000 रुपे हमें profit मिल गया बाकी 3,00,000 रुपे अभी बाकी है वो शायद हमें अगले या उसके अगले साल आकर मिले और उसका profit भी अब हमें अगले साल ही जाकर मिलेगा इस साल हमें वो profit नहीं मिलेगा यह हमाता है step number 6 step number 7 7 है हमारे पास repossession ठीकिए repossession का मतलब क्या होता है पहले possession को समझते है possession का मतलब होता है कबजा repossession मतलब होता है दुबारा कबजा अब इस दुबारा कबजे से क्या मुराद है for example आप दुकां से माल खरीद कर लेकर आए बेचने के लिए तो अब उस AC पर आपका कबजा नहीं रहा, बलके उस पर किस का कबजा हो गया, जिस कस्टमर को आपने बेचे, अब उस कस्टमर का कबजा हो गया, उस कस्टमर ने आपको पैसे अदा की कुछ महीने तक उसके बार उसने आपको किस्ते देना बंद कर दी, जब कस्टमर आपको किस्ते देना बंद कर देता है तो आप उससे अपना माल उठाकर वापस लेकर आजाएंगे तो अब उसी माल पर दुबारा से आपका कबजा हो जाएगा यानि पहले आपका कबजा था फिर कस्टमर का कबजा हुआ और अब दुबारा से आपका कबजा हो गया जब दुबारा गबजा हो जाता है तो उसे हम क्या नाम देते हैं? री पजेशन का नाम देते हैं यानि इस स्टेप में आपको ये बात पढ़नी है कि अगर कोई कस्मर पैसे देने में नाकाम हो जाता है और हम उससे अपना माल उढ़ा कर वापस लेकर आ जाते हैं तो इसके लिए क्या तरियेकार हम यह पर इक्तियार करेंगे तो उसके लिए तरियेकार कुछ invite को यह तेखर करेंगे मैं इसको explain नहीं कर रहा है सर्फ मैं आपको तरियेकार लेको रहा हूँ explain कर दांगा next lecture में क्योंकि बहुत लंबा lecture हो जाहाएगा minus करेंगे आप इसमें से unrealized gross profit को जो भी answer आएगा उसे हम नाम देते हैं book value का फिर इसमें से less करेंगे merchandise repossessed at market value तो आपके पास gain या loss on repossession आजागा इस पूरे step को यानि इस पूरे step को step number 7 को repossession वारे step को वो हम discuss करेंगे अपने next lecture में फिलाल मैं यहां पर explain नहीं कर रहा हूं next lecture में जब question आएगा तो question के साथ मैं इसे आपको explain करूँगा मेरी बात आपको उस वक्त ज्यादा बेतर में समझ में आजाएगी यहां तक अगर आपको कोई बास समझ में ना आई हो तो बिल्कुल मुझसे पूचेगा इंशाला फिर मुलाकात होगी हमारे अगले लेक्चर में तब तक के लिए आपना और अपनी फैमिले का बहुत खया लखेगा टेक कियर अलाहाफिज